नमस्कार, आदाब, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल Pabbly Hindi पर। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं उसका नाम है QuestionScout Leads को ऑटोमेटिकली Google Sheets में ऐड करें एंड ऑटोमेटिकली Zoom meeting में भी रजिस्टर कर दें। ओके, सो हम क्या चाहते हैं? हम चाहते हैं कि हमारे QuestionScout में जब भी कोई न्यू लीड क्रिएट हो तो ऑटोमेटिकली Google Sheets में उसका डेटा एक न्यू रो बन के ऐड हो जाए। Okay, and as well as Zoom में एक रजिस्ट्रेंट भी ऐड हो जाए या क्रिएट हो जाए। ओके, सो ऐसा करने के लिए हमें क्या करना होगा? ऐसा करने के लिए हमें एक Automation सेट करना होगा इन तीनों के बीच में। बट एक दिक्कत है। दिक्कत क्या है कि QuestionScout, Google Sheets और Zoom का आपस में कोई नेटिव इंटीग्रेशन नहीं है, ना ही इन तीनों का आपस में कोई डायरेक्ट कनेक्शन है। That's why इस वीडियो में हम यूज कर रहे हैं एक थर्ड सॉफ्टवेयर का जिसका नाम है Pabbly Connect, जो कि एक Automation एंड इंटीग्रेशन सॉफ्टवेयर है जो हमें हेल्प करेगा इन तीनों को आपस में कनेक्ट करने में, जोड़ने में। ठीक है, और बेस्ट पार्ट तो ये है कि इस Automation को सेट करने के लिए आपको किसी भी तरह की कोडिंग का आना जरूरी नहीं है। एक नॉन टेक्निकल बंदा भी ये Automation आसानी से सेट कर सकता है। तो जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो में।
ओके, सो ये मेरा QuestionScout का रजिस्ट्रेशन फॉर्म है एंड ये रही मेरी Zoom meeting. ठीक है, हिंदी लेक्चर जिसका नाम है Zoom meeting है, जिसमें अभी पार्टिसिपेंट्स हैं, 2 रजिस्ट्रेंट्स हैं। ओके, जिनका नाम है अपना हैरी पॉटर और एक रोहित वर्मा। ओके, अभी जैसे ही मैं इस फॉर्म को फिल करूंगा जिस नाम से, तो इस फॉर्म को फिल करके अपनी डिटेल्स फिलअप करूंगा तो मैं ऑटोमेटिकली इस मीटिंग में रजिस्टर हो जाऊंगा और यहाँ पे पार्टिसिपेंट जो हैं, रजिस्ट्रेंट्स जो हैं वो 3 हो जाएंगे। ओके, सो अभी मैं चलता हूँ, आपको फॉर्म फिल करके बताता हूँ। ओके, फर्स्ट नेम है अपना Haider, last name Khan, email address haider123@gmail.com। Okay, address है अपना Roshanpura, okay sorry Roshanpura, phone number 7878787878। Okay, organisation है पेबली। ओके, और जॉब टाइटल है HOD, okay, head of department. Okay, submit कर देते हैं। ठीक है, सबमिट कर दिया फॉर्म। अब मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे फॉर्म सबमिटेड बता रहा है। अब ये ऑटोमेटिकली जो है Zoom के अंदर एक रजिस्ट्रेंट क्रिएट हो गया होगा। तो हम चलते हैं Zoom की तरफ। अभी यहाँ पे 2 ही दिखा रहा है, तो हम एक बार क्या करेंगे, हमारे Zoom को कर लेंगे रिफ्रेश। ओके, सो ये अभी रिफ्रेश होने के बाद जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं रजिस्ट्रेंट जो है वो 3 हो गए हैं। अब हम क्लिक करते हैं व्यू पे और चेक करते हैं कि रजिस्ट्रेंट हमारा वही वाला है कि नहीं। देखिए, जैसा कि हमने फॉर्म में फिल किया था Haider Khan, email address haider123@gmail.com और रजिस्ट्रेशन ये रहा। तो हमने सक्सेसफुली क्या करा, हमारा जो है ऑटोमेटिकली यहाँ से रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल किया तो वो ऑटोमेटिकली Zoom meeting में जो है रजिस्ट्रेंट बन के ऐड हो गया, ठीक है। ओके, सो इस Automation को सेट करने के लिए हमें सिर्फ इन 4 स्टेप्स को फॉलो करना होगा और ये हमारा जो वीडियो है, मेरा जो वीडियो है, आपको इसको लास्ट तक देखना होगा एंड आप आपका जो Automation है एकदम परफेक्टली सेट कर लेंगे और आपको एकदम से मास्टर की तरह जो है Automation सेट करना आ जाएगा। तो हमारी फर्स्ट स्टेप क्या है? हमारी फर्स्ट स्टेप है connect Pabbly Connect with QuestionScout with the help of webhook URL। Okay, so हमें QuestionScout को कनेक्ट करना है Pabbly Connect से सबसे पहले। तो ये दोनों कैसे कनेक्ट होंगे? Pabbly Connect देगा हमें एक वेबहुक URL जिसको कॉपी करके हमें पेस्ट करना है QuestionScout के एक सेक्शन में, और जिससे क्या होगा कि QuestionScout successfully connect हो जाएगा Pabbly Connect से। ये हो गई हमारी first step. Okay, second step हमारी होगी collect data from QuestionScout in Pabbly Connect. Okay, so जब हमारा QuestionScout Pabbly Connect से कनेक्ट हो जाएगा तो हम जब QuestionScout में जाके कोई रिस्पॉन्स क्रिएट करेंगे, कोई फॉर्म फिलअप करेंगे, तो उसका डेटा Pabbly Connect के पास पहुंचा है कि नहीं ये हमको चेक करना होगा, है ना, कलेक्ट करना होगा जो भी डेटा है। तो वो होगी हमारी सेकंड स्टेप। ऐसे हमारी सेकंड स्टेप भी कंप्लीट हो जाएगी। अब आ जाते हैं हम थर्ड स्टेप पे। थर्ड स्टेप क्या कहती है? Send the same data to Google Sheets from Pabbly Connect. Okay, so जो डेटा Pabbly Connect को QuestionScout से प्राप्त हुआ है, मिला है, वही सेम टू सेम डेटा हमें Google Sheets को सेंड कर देना है with the help of Pabbly Connect. Okay, ऐसे करके हमारी थर्ड स्टेप भी कंप्लीट हो जाएगी। आती है फिर हमारी fourth step. Okay, fourth step क्या कहती है? Again send same data to Zoom for creating a new registrant. Okay, so हमें फिर से जो डेटा हमें Google Sheets को मिला है Pabbly Connect से, वही सेम डेटा Zoom के पास भेज देना है, जिससे क्या होगा, एक न्यू रजिस्ट्रेंट जो है वो क्रिएट हो जाएगा Zoom meeting में। ओके, है ना, I think आपको समझ में आ गया होगा, और आपको नहीं आया होगा तो इस वीडियो के आखिरी तक बने रहिए, आपको एवरीथिंग बिल्कुल जो भी कुछ है सब कुछ समझ में आ जाएगा। ओके, मैं आपको एकदम एक एक चीज़ डिटेल्स में बता दूंगा, आपको सब आखिरी तक वीडियो एकदम परफेक्टली समझ में आ जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, कोई घबराने की बात नहीं है, एकदम परफेक्टली आपका Automation जो है ये बन जाएगा। चलिए तो अब हम चलते हैं हमारी फर्स्ट स्टेप को करने के लिए। ओके, सो सबसे पहले हम हमारे ब्राउज़र में टाइप करेंगे PABBLY pabbly.com, press enter. Okay, Pabbly.com की ऑफिशियल वेबसाइट सामने आ गई है। फिर हम क्लिक करेंगे प्रोडक्ट्स पे, फिर हम क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। ओके, कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने Pabbly Connect का लैंडिंग पेज आ गया है, कुछ इस तरह से दिखता है। Then अब हम क्लिक करेंगे साइन इन पर। मैं साइन इन पर क्लिक करूंगा because मेरा जो अकाउंट है वो ऑलरेडी बना हुआ है Pabbly Connect का। आपको क्लिक करना होगा साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। ओके, तो मैं क्लिक करता हूँ साइन इन पर। ओके, साइन इन पर क्लिक करने के बाद ये नीचे एक ऑप्शन है कनेक्ट का, वहाँ पे हम क्लिक करेंगे एक्सेस now के ऊपर। ओके, एक्सेस now पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने Pabbly Connect का डैशबोर्ड आ गया है। फिर हम क्लिक करेंगे राइट हैंड साइड पे क्रिएट वर्कफ्लो के ऊपर। ओके, then मैं अभी अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे देता हूँ, question scout to Google Sheets to Zoom. Okay, create पर क्लिक करूँगा। ओके, सो हमारे वर्कफ्लो का नाम हो गया है question scout to Google Sheets to Zoom. And एक इम्पॉर्टेंट बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, जिस पर क्लिक करके आप ये सेम अमेजिंग वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर सकते हैं बिना किसी परेशानी के और एकदम फ्री में। ठीक है, अब हम आ जाते हैं नीचे। नीचे हमारे सामने आ गया एक विंडो जिसका नाम है ट्रिगर और सेकंड विंडो जिसका नाम है एक्शन। आप सोच रहे होंगे कि ट्रिगर क्या होता है, एक्शन क्या होता है, तो मैं बता देता हूँ। ट्रिगर का मतलब when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन का मतलब do this, ऐसा कर दो। ओके, सो हमारे टॉपिक के अनुसार जब भी क्वेश्चन स्काउट में कोई न्यू सबमिशन, फॉर्म सबमिशन हो तो ऑटोमेटिकली जो है जूम में एक मीटिंग रजिस्ट्रेंट ऐड हो जाए, मीटिंग रजिस्ट्रेंट जो है वो ऐड हो जाए। तो हमारा जो अपना ट्रिगर है वो क्या होगा, क्वेश्चन स्काउट में फॉर्म सबमिशन होना। तो हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे क्वेश्चन स्काउट को एंड हमारा जो ट्रिगर इवेंट होगा वो होगा new submission. Okay, new submission. और हमारा जो एक्शन होगा, हमारा मेन एक्शन जो है जूम में रजिस्ट्रेंट को ऐड करना है। ओके, सो जूम हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे अपना ऐड मीटिंग रजिस्ट्रेंट पे सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे और भी सारे ऑप्शंस हैं, आप अपने वर्कफ्लो के हिसाब से इन्हें चूज़ कर सकते हैं। बट मैं अभी क्या चाहता हूँ, मैं अभी चाहता हूँ कि ऐड मीटिंग रजिस्ट्रेंट हो, तो मैं इसे सिलेक्ट कर लूँगा। ओके, सो मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया ना। अब आपको समझ में आ गया होगा कि what is trigger and what is action. और ट्रिगर और एक्शन दो मेन बेस है इंटीग्रेशन के, इन दोनों पे ही हमारा इंटीग्रेशन जो है इन पे ही चलता है, ये मेन रोल प्ले करते हैं दोनों, ट्रिगर और एक्शन। ठीक है, then अब हम आ जाते हैं वापस ऊपर। सो हमारा एप्लीकेशन को चूज़ करने के बाद हमें Pabbly Connect ने दिया है एक वेबहुक URL, जिसको हम कर लेते हैं कॉपी। ओके, और Pabbly Connect ने दिए हैं कुछ इंस्ट्रक्शंस, तो ये इंस्ट्रक्शंस फॉलो करते हुए मैं चलता हूँ अपने क्वेश्चन स्काउट की तरफ। ओके, सो मैं आ गया क्वेश्चन स्काउट की तरफ। Then अब आप जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने दो फॉर्म जो है बना के रखे हैं, एक का नाम है रजिस्ट्रेशन फॉर्म और दूसरे का नाम है एम्प्लॉय एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ठीक है, then अब हम आ जाते हैं इधर, क्लिक करते हैं हम एडिट फॉर्म के ऊपर, ठीक है। एडिट फॉर्म के ऊपर क्लिक करने के बाद लेफ्ट हैंड साइड में एक ऑप्शन आ रहा है सेटिंग्स का, उस पर क्लिक करेंगे। Then हम यहाँ पे इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद स्क्रॉल करने के बाद एक ऑप्शन आएगा वेबहुक्स का, वहाँ पे हम ऐड अ वेबहुक पे क्लिक करेंगे। Then add a webhook पे क्लिक करके एंड पॉइंट जो है, एंड पॉइंट URL जो हमें डालना है वो हम कौन सी वाली डालेंगे, ये वेबहुक URL जो हमें Pabbly Connect ने प्रोवाइड की है। Then हम यहाँ से इसको कॉपी करेंगे और चलेंगे QuestionScout की तरफ और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे, ठीक है। और हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे ऐड वेबहुक पर। ओके, सो ऐड वेबहुक पर क्लिक करने के बाद हम चलेंगे यहाँ पे। अब हमारा जो है फर्स्ट स्टेप जो है वो हमारी कंप्लीट हो गई है। हमारा QuestionScout जो है वो Pabbly Connect से कनेक्ट हो गया है सक्सेसफुली, ठीक है। वेबहुक हमने ऐड कर दिया है QuestionScout के अंदर, ठीक है। नाउ अब हम क्या करते हैं, अब हम जो हमारा फॉर्म है ये वाला, इसकी हम URL जो है शेयर करते हैं। पहले इसको कॉपी करके एक न्यू टैब में ओपन कर लेते हैं, ठीक है। पहले हम चल के Pabbly Connect की तरफ ओपन करके Pabbly Connect की तरफ चलते हैं और देखते हैं। हाँ, ये यहाँ पे वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स बता रहा है। तो अब हम चल के कुछ रिस्पॉन्स क्रिएट करते हैं, मीन्स हम चल के फॉर्म फिल करते हैं। ओके, ये वाला जो फॉर्म है जिसकी हमने कॉपी लिंक करी है और ये फॉर्म यहाँ पे सामने आ गया है न्यू टैब में। इसकी लिंक हमको हमने जब पेस्ट करके एंटर किया तो यहाँ पे न्यू फॉर्म जो है वो आ गया। इसको हम फिल करते हैं, रिस्पॉन्स क्रिएट करते हैं। यहाँ पे हम फिल कर देते हैं एक न्यू नेम हम डाल देते हैं Haider, last name Khan, okay, email address HAIDER Haider 123@gmail.com, okay, address है रोशनपुरा, ओके, फ़ोन नंबर हम डाल देते हैं 7878787878, ओके, ऑर्गेनाइजेशन जो है पैबली है, ओके, एंड जॉब टाइटल जो है अपना है एग्जीक्यूटिव मैनेजर, एक second, executive manager, okay. Then अब हम क्लिक कर देते हैं सबमिट पे। ओके, सो सबमिट पे क्लिक करने के बाद ये बता रहा है your form is successfully submitted. तो अब वर्क फ्लो के अनुसार जो ये डेटा है जो हमने यहाँ पे फिल किया है वो पहुँच जाना चाहिए Pabbly Connect के पास, जिससे हमारी सेकंड स्टेप जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो मैं आ जाता हूँ वापस Pabbly Connect पे। जी हाँ, हमारी सेकंड स्टेप भी कंप्लीट हो गई है। यहाँ पे सक्सेसफुली जो है डेटा रिसीव कर लिया है Pabbly Connect ने। ओके, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, जैसा हमने नेम भरा था हैदर हमारा और last name Khan, email address ये रहा ईमेल एड्रेस वगैरह वगैरह, जो भी हमने अपनी डिटेल्स फिलअप की थी वो सब यहाँ पे Pabbly Connect के पास पहुँच गई हैं सक्सेसफुली। ओके, सो अब मैं चाहता हूँ कि ये डिटेल्स Google Sheets में भी आ जाएं, तो मैं यहाँ पे एक प्लस बटन है, यहाँ पे क्लिक करूँगा।
है ना, एक एक्शन स्टेप बढ़ा दूंगा। यहाँ पे मैं सिलेक्ट करूँगा Google Sheets को। ओके, Google Sheets को सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है। Then action event में मैं सेलेक्ट करूँगा ऐड न्यू रो को। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे काफ़ी सारे और ऑप्शंस हैं, आप इन सबको सिलेक्ट कर सकते हैं अपने वर्कफ्लो के अनुसार। बट अभी मैं चाहता हूँ कि एक न्यू रो ऐड हो जब भी फॉर्म सबमिट हो QuestionScout में, तो Google Sheets में एक न्यू रो ऐड हो जाए और फिर उसके बाद जूम में भी एक मीटिंग रजिस्ट्रेंट ऐड हो जाए। तो पहले तो मैं Google Sheets के अंदर ऐड न्यू रो सेलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, then अब मैं क्लिक कर देता हूँ कनेक्ट पे, ठीक है, कनेक्ट पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। फिर मैं ऐड न्यू कनेक्शन पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। और मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट बात बता दूं कि Google Sheets जो है आपका, Google Sheets आपका तभी चलेगा जब आप इसको इनकोग्निटो मोड पे खोलेंगे। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब आप अपने पीसी के अंदर आपके मल्टीपल जीमेल अकाउंट्स जो हैं वो लॉगिन होते हैं तो Google Sheets को ऑथेंटिकेशन में प्रॉब्लम आती है। That's why ये सपोर्ट नहीं करता है। अगर आपके जीमेल अकाउंट मल्टीपल ओपन है, मल्टीपल अकाउंट्स ओपन है आपके पीसी में, तो आप प्लीज़ जो है आपकी Google Sheets वो है आप इनकोग्निटो मोड पे ही ओपन कीजिएगा, नहीं तो ऑथेंटिकेशन प्रॉब्लम्स आएंगी। ओके, सो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ ऐड न्यू कनेक्शन पे। मेरे अभी मल्टीपल अकाउंट्स ओपन नहीं है, that's why मैं अभी नॉर्मल विंडो पे ही कर रहा हूँ काम। Then मैं क्लिक कर देता हूँ कनेक्ट विथ गूगल शीट पे। Okay, connect with Google sheet पे करने के बाद मैं क्लिक करूँगा, वो मैं चूज़ करूँगा वो वाला अकाउंट जिस अकाउंट में वो गूगल शीट्स है जिसमें मैं डेटा ऐड करवाना चाहता हूँ, जो फॉर्म सबमिट होने पे डेटा आएगा। ओके, सो मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। ओके, now अब मैं क्लिक कर देता हूँ अलाउ पे, कंटिन्यू पे। ओके, कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो गया है। Then अब हम आ जाते हैं नीचे। ओके, सिलेक्ट स्प्रेडशीट जो है, यहाँ पे एक ऑप्शन आया सिलेक्ट स्प्रेडशीट का। अब मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि हमारा जो Pabbly Connect है वो सक्सेसफुली कनेक्ट हो गया है मेरी गूगल शीट से। यहाँ पे ये सारी गूगल शीट्स जो है जिनमें मैं ऐड हूँ ये सब दिखा रहा है क्योंकि ये मेरे गूगल शीट से कनेक्ट हो गया है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये सब वही गूगल शीट्स हैं, Google Sheets. Okay, Google Sheets को हमने ओपन कर लिया, ये दूसरा वाला खुल गया है। मैं आपको सारी लिस्ट दिखा देता हूँ एक बार। ये देखिए, ये पूरी लिस्ट जो है ये वही लिस्ट है जो हमें यहाँ Pabbly Connect में शो हो रही है। ओके, because क्यों हो रहा है ऐसा? क्योंकि Pabbly Connect कनेक्ट हो गया है मेरी गूगल शीट्स से, ठीक है ना। तो आ जाते हैं हम वापस, और यहाँ पे अब मुझे क्या करना है, मुझे अब वही स्पेसिफिक गूगल शीट्स जो है सिलेक्ट करना है यहाँ पे इस यहाँ पे से जिसके अंदर मैं डेटा ऐड करवाना चाहता हूँ। तो पहले तो मैं आपको वो गूगल शीट्स एक बार दिखा देता हूँ। तो ये रही वो वाली गूगल शीट्स जिसका नेम है जूम रजिस्ट्रेंट database. Okay, so इसके अंदर मैंने कुछ कॉलम्स बनाए, first name, last name, email address, address, phone number, organisation और जॉब टाइटल। आप इसके अंदर और भी जो है कॉलम्स बना सकते हैं, मुझे इतनी ही नीड थी तो मैंने इतने ही बनाए हैं। ओके, then अब हम आ जाते हैं वापस कहाँ पे, अपना Pabbly Connect के पास। ठीक है, तो एक बार हम इसको कर लेते हैं रिफ़्रेश। ओके, रिफ़्रेश करने के बाद ये ऑटोमेटिकली जो है मेरा ये वाली शीट सिलेक्टेड है। अगर आपकी नहीं हो जिस पे आप सिलेक्ट करना चाहते हो तो यहाँ से आप उसको ढूंढ सकते हैं या फिर यहाँ पे लिख के सर्च भी कर सकते हैं। तो मेरी तो ऑलरेडी सिलेक्टेड है तो मैं इसको सिलेक्टेड रहने दूँगा। सिलेक्ट शीट, तो शीट 1 है कि नहीं चेक कर लेते हैं। हाँ, तो शीट 1 है, चेक कर लिया हमने। ठीक है, वापस अब चल देते हैं Pabbly Connect की तरफ। ओके, अब हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ पे डेटा मैप करना है। ओके, या तो मैनुअली या तो अपना मैनुअली करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये डेटा हम यहाँ पे जब क्लिक करेंगे फर्स्ट नेम जो है यहाँ पे डेटा ऑटोमेटिकली मैजिक की तरह सामने आ जाएगा। देखिए अब जैसे कि ये आप सोच रहे होंगे ये सब डेटा कहाँ से आया। ओके, सो ये डेटा जो है ये वही डेटा है जो हमने वहाँ पे QuestionScout के फॉर्म में सबमिट किया था। ये वही डेटा है जो हमें यहाँ पे शो हो रहा है। मैं आपको एक बार चेक करवा देता हूँ। ओके, ये QuestionScout और यहाँ पे यही data, same to same data. ये देखिए जैसे कि ईमेल एड्रेस haider123@gmail.com, यही सेम डेटा जो है यहाँ पे भी दिखा रहा है haider123@gmail.com। तो हम यहाँ पे फर्स्ट नेम जो है हमारा फर्स्ट नेम था हैदर, वो हम यहाँ पे मैप कर देते हैं। लास्ट नेम था हमारा खान, वो भी हम मैप कर देते हैं फाइंड करके। ओके, ये रहा अपना, सॉरी ऊपर ही होगा शायद, ये रहा खान। ओके, हमने इसको भी मैप कर दिया। ईमेल एड्रेस भी हम मैप कर देते हैं। ओके, ईमेल एड्रेस कहाँ है, ये रहा अपना ईमेल एड्रेस। ओके, ये भी मैप कर दिया। एड्रेस भी हम मैप कर देते हैं। ओके, एड्रेस हम मैप कर देते हैं। एड्रेस कहाँ है, ओके, नीचे थोड़ा सा और स्क्रॉल करेंगे, ये रहा एड्रेस, इसको भी मैप कर दिया हमने। फ़ोन नंबर भी हम मैप कर देते हैं। ओके, फ़ोन नंबर हमारा फ़ोन नंबर ये रहा फ़ोन नंबर, इसको भी हमने मैप कर दिया। ऑर्गेनाइजेशन जो थी हमारी Pabbly थी, इसको हम एक बार, अब टाइम टेकिंग हो रहा है इसलिए मैं ऐसे ही लिख के मैनुअली लिख के उसको मैप कर देता हूँ। जॉब टाइटल था हमारा एग्जीक्यूटिव, एक सेकेंड, सॉरी यहाँ पे क्लिक करके एग्जीक्यूटिव, ओके मैनेजर, और यहाँ पे हमने इसको भी सिलेक्ट कर लिया। Then अब हम क्लिक कर देंगे save and टेस्ट रिक्वेस्ट पर। ओके, सो मैंने क्लिक किया save and send test request पर, तो यहाँ पे जो है रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है और जो है ये बता रहा है कि डेटा सक्सेसफुली Google Sheets में ऐड हो गया है। चल के एक बार चेक कर लेते हैं Google Sheets में डेटा ऐड हुआ है या नहीं। ओके, सो यहाँ पे सक्सेसफुली डेटा ऐड हो गया है Google Sheets में, है ना। हमारा जो वर्क फ्लो है एकदम सही काम कर रहा है। Name, first name, last name, email और एड्रेस वगैरह जो भी हमने फिलअप किया था वो यहाँ पे Google Sheets में भी दिखाई दे रहा है। ओके, सो हमने सेकंड स्टेप भी हमारी जो है वो कंप्लीट कर ली है काफ़ी हद तक। अब हम आ जाते हैं वापस से हमारे Pabbly Connect पे। अब हमारी थर्ड और लास्ट स्टेप जो थी वो हम ये चाहते थे कि हमारे जूम में मीटिंग रजिस्ट्रेंट जो है वो ऐड हो जाए। ओके, सो अब हमको क्या करना होगा, अब हमको Pabbly Connect से जूम को कनेक्ट करना होगा। तो मैं क्लिक करूँगा कनेक्ट पे। ओके, कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद मैं क्लिक करूँगा ऐड न्यू कनेक्शन पे और फिर मैं क्लिक करूँगा कनेक्ट विथ जूम पे। ओके, कनेक्ट विथ जूम पे क्लिक करने के बाद ऑथराइजेशन सक्सेसफुल सामने ही दिखा रहा है because मेरा जो जूम है वो ऑलरेडी लॉगिन है। ओके, सो अब हम आ जाते हैं वापस इधर। अब ये यहाँ पे इसने ऑटोमेटिक जो है एक मीटिंग को सिलेक्ट कर लिया है। यहाँ पे काफ़ी सारी मीटिंग्स हैं जो कि शेड्यूल मीटिंग्स हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, और जो एक्सपायर भी हो गई है वो सारी भी ये दिखाता है, है ना, ये सारी मीटिंग्स ये दिखा रहा है। बट अब मैं क्या करता हूँ, मैं एक न्यू मीटिंग शेड्यूल कर देता हूँ। ओके, न्यू मीटिंग शेड्यूल कर देता हूँ जिसका नाम होगा फिज़िक्स लेक्चर, नहीं फिज़िक्स लेक्चर नहीं, केमिस्ट्री लेक्चर, क्योंकि फिज़िक्स लेक्चर की जो मीटिंग है वो पहले से बनी हुई है। Chemistry lecture, okay, by Pabbly, okay sorry, okay so ये टॉपिक जो हो गया, टाइटल हो गया, नेम। अब ये वैन कब होगी तो हम यहाँ पे डेट सेलेक्ट कर लेते हैं। ये होगी 13 जुलाई को और 3 PM को ये स्टार्ट होगी। ड्यूरेशन इसका 1 आवर का रहेगा। रजिस्ट्रेशन रिक्वायर्ड है। ओके, इसको ऑन कर देंगे, इसको भी ऑन कर देंगे। Then अब हम क्लिक कर देंगे सेव पर। ओके, सो सेव पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये मीटिंग जो है शेड्यूल हो गई है। ओके, सो अब मीटिंग पे हम क्लिक करके सामने देख लेते हैं कि हमारी जो मीटिंग है वो शेड्यूल हुई है कि नहीं। ओके, सो हमने 29 जुलाई को, नहीं सॉरी, केमिस्ट्री थी हमारी, एक सेकेंड, एक बार इसको हम रिफ़्रेश कर लेते हैं क्योंकि वो अपडेट नहीं हुई है अभी तक। ओके, सो अब हम देख लेते हैं नीचे स्क्रॉल करके, ये रही हमारी, ठीक है। कितनी तारीख को, 13 जुलाई को, फ्राइडे को हमारी जो है केमिस्ट्री की लेक्चर है, मीटिंग है 3 PM to 4 PM तक। ओके, सो ये वाली हमने मीटिंग शेड्यूल की है, इसको हम चल के वहाँ सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने से पहले एक बार हम इसको रिफ़्रेश कर लेंगे। ओके, रिफ़्रेश करने के बाद यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे हमारी केमिस्ट्री वाली मीटिंग। ये रही chemistry lecture by Pabbly. Okay, so इसको हमने सेलेक्ट कर लिया केमिस्ट्री लेक्चर बाय Pabbly को। Then अब हम आ जाते हैं नीचे। अब हमें कुछ नहीं करना, जैसे हमने ऊपर मैप किया था डेटा को वैसे ही हमें यहाँ पे भी मैप करना है डेटा। ओके, सो हम यहाँ पे मैप करेंगे डेटा अब Google Sheets के अंदर से। ओके, सो Google Sheets के अंदर हमने क्लिक किया, ईमेल एड्रेस डाला, सो ये आ गया, सॉरी ईमेल एड्रेस डालेंगे हम, ये आ गया हमारा email address. Okay, first name हमारा था हैदर, वो भी डाल देते हैं, ये आ गया हैदर। ओके, लास्ट नेम भी हम फिल कर देते हैं। लास्ट सॉरी यहाँ पे सर्च नहीं करेंगे, यहाँ पे सर्च करेंगे खान। लास्ट नेम भी हम मैप कर देते हैं। ओके, एड्रेस जो है एड्रेस भी हम मैप कर देते हैं। ओके, एड्रेस था हमारा रोशनपुरा। ओके, रोशनपुरा ये मैप कर दिया हमने। सिटी हमने डाला नहीं था, कंट्री हमने ये सब स्किप किया था। अगर आपको मैनुअली डालना हो तो आप मैनुअली भी डाल सकते हैं। ओके, स्टेट वगैरह फ़ोन पे हम मैप कर देते हैं हमारा नंबर 7878, ये रहा हमारा नंबर। ओके, ऑर्गेनाइजेशन जो था हमारा Pabbly था। ओके, सो हम Pabbly यहाँ पे मैप कर देते हैं। Then job title जो था हमारा एग्जीक्यूटिव मैनेजर था, एग्जीक्यूटिव मैनेजर था, उसको भी हम मैप कर देते हैं और इसको ऐसा ही रहने देते हैं, ठीक है। और नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ 1 to 20 इसको भी ऐसा ही रहने देते हैं। Then अब हम क्लिक कर देते हैं save and send test request पर। Okay, so save and send test request पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे रिस्पॉन्स जो है वो सक्सेसफुली रिसीव्ड हो गया है। मींस ये बोल रहा है कि हमारा जो जो हमारी मीटिंग हमने शेड्यूल की थी उसमें ये बंदा जिसने फॉर्म फिल किया था वो रजिस्ट्रेंट बन के ऐड हो गया है। चल के एक बार चेक कर लेते हैं। ओके, इसको एक बार रिफ़्रेश कर लेते हैं Zoom मीटिंग्स को। Then click करेंगे हम केमिस्ट्री लेक्चर बाय Pabbly पर। Then नीचे आएंगे और यहाँ पे देखेंगे कि हमारा एक रजिस्ट्रेंट जो है वो ऐड है पहले से ही, मतलब अभी ऐड हुआ है। इस पर हम व्यू पे क्लिक करेंगे तो देखेंगे हाँ जो हमने फिलअप किया था वही है ये, Haider Khan, email address haider123@gmail.com। Okay, so यहाँ पे रजिस्ट्रेंट भी ऐड हो गया, Google Sheets में भी डेटा आ गया, सिर्फ क्या करने पे, एक हमारा QuestionScout का फॉर्म फिल करने पे। ओके, अब हमें कुछ भी नहीं करना है, कोई भी आएगा और इस फॉर्म को जो है यहाँ पे फिल करेगा तो ऑटोमेटिकली जो है डेटा यहाँ पे एक न्यू रो बन के ऐड हो जाएगा और जो है ऑटोमेटिकली इस मीटिंग में भी रजिस्ट्रेंट बन के ऐड हो जाएगा। ठीक है, अब हमें कोई सेटिंग्स नहीं करनी है। अब हम सिर्फ एक बार चेक कर लेते हैं हमारे वर्क फ्लो को, है ना। इसको हम सेव पे क्लिक कर देते हैं। ठीक है, और अब हम हमारे वर्क फ्लो को एक बार क्रॉस चेक करेंगे कि हमारा वर्क फ्लो प्रॉपर परफेक्ट तरीके से काम कर रहा है कि नहीं। हम एक बार चल के एक बार फिर से QuestionScout का जो है वो फॉर्म जो था उसको एक न्यू नेम और न्यू ईमेल के साथ फिल करेंगे और देखेंगे कि वो डेटा जो है Google Sheets में ऐड होके जूम के अंदर एक मीटिंग रजिस्ट्रेंट बन के ऐड होता है कि नहीं। ओके, सो हम चल देते हैं फिर से वो QuestionScout की लिंक फॉर्म की लिंक को कॉपी करते हैं एंड यहाँ पे ये पुराने वाले को बंद करके एक यहाँ पे फॉर्म को पेस्ट करते हैं और एक न्यू फॉर्म फिल करते हैं। यहाँ पे इस बार नेम होगा हमारा सोनम, लास्ट नेम होगा Rai. Okay, Sonam Rai, email address रहेगा sonam123@gmail.com। Okay, and address रहेगा इनका Hoshangabad. Okay, and phone number इनका रहेगा 4545454545। काफ़ी अच्छा फ़ोन नंबर है इनका। ऑर्गेनाइजेशन है इनकी भी पेबली, सेम ऑर्गेनाइजेशन से हैं। Then job title जो है इनका हेड HOD है, head of department, head of department. Okay, ठीक है, सो सबमिट कर देते हैं। ओके, सबमिट कर दिया है फॉर्म हमने। अब हमारे वर्कफ्लो के अनुसार ये जो सोनम राय हैं ये जूम के अंदर मीटिंग जो हमने शेड्यूल की थी उस मीटिंग में इन्हें एक रजिस्ट्रेंट बन जाना चाहिए। ओके, रजिस्ट्रेंट की तरह इनको ऐड हो जाना चाहिए और जूम और हमारे Google Sheets में भी इनका डेटा आ जाना चाहिए। चल के चेक कर लेते हैं Google Sheets में। यस, यहाँ पे सक्सेसफुली ऑटोमेटिकली यहाँ पे सोनम राय का जो है डेटा आ गया, ईमेल एड्रेस, सारी डिटेल्स जो उसने फिल करी थी वो यहाँ पे सब ऐड हो गई हैं ऑटोमेटिकली, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। एंड जूम में भी चल के मीटिंग में भी चेक कर लेते हैं कि वहाँ पे रजिस्ट्रेंट ऐड हुआ है कि नहीं। अभी यहाँ पे 1 ही दिखा रहा है, तो इसको एक बार रिफ़्रेश कर लेते हैं जूम को, फिर देखते हैं। ओके, सो रिफ़्रेश करने के बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेंट्स की संख्या 2 हो गई है। व्यू पे क्लिक करेंगे, ओ यस, यहाँ पे सोनम राय आ गई हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से हमारा वर्कफ्लो काम कर रहा है, बिल्कुल मैजिक की तरह हो गया है। तो एकदम से ईमेल एड्रेस वगैरह भी सब सेम टू सेम है। मतलब अब जो भी कोई आएगा, ये फॉर्म हम अगर किसी भी बंदे के साथ शेयर करेंगे इस फॉर्म को और वो इसको फिल करेगा तो वो ऑटोमेटिकली इस मीटिंग में ऐड हो जाएगा, रजिस्टर हो जाएगा वो इस मीटिंग में, और क्वेश्चंस और अपना उसकी जो डिटेल्स हैं वो इस Google Sheets में भी ऐड हो जाएंगी। नीचे एक एग्जांपल करके और दिखा देता हूँ। यहाँ पे इस बार नाम है बंदे का एरॉन।
एरॉन मैनुअल, लास्ट नेम है मैनुअल। ओके, ईमेल एड्रेस है aaron123@gmail.com। Okay, address है अपना new market. Okay, phone number है 1212121212। ओके, ऑर्गेनाइजेशन है same organisation Pabbly. Okay, job title है वीडियो होस्ट। ओके, क्लिक कर देंगे सबमिट पर। ओके, सबमिट पे क्लिक करने के बाद बता रहा है your form is successfully submitted. चल के चेक कर लेते हैं Google Sheets में डेटा पहुंचा कि नहीं। यस, सक्सेसफुली डेटा जो है Google Sheets में पहुंच गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं एरन मैनुअल। और यहाँ पे हमारा जूम रजिस्ट्रेंट में भी, मीटिंग में भी चेक कर लेते हैं कि रजिस्ट्रेंट, ये देखिए रजिस्ट्रेंट्स की संख्या 3 हो गई है। व्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे एरन मैनुअल ऑटोमेटिकली ऐड हो गए हैं। अब जब भी कोई बंदा आके इस फॉर्म को फिल करेगा तो वो ऑटोमेटिकली ऐड होता चला जाएगा। तो हमने क्या किया, हमने सक्सेसफुली इंटीग्रेट कर दिया QuestionScout को जूम से with the help of Pabbly Connect. ना सिर्फ इन 3 एप्लीकेशंस को, आप Pabbly Connect की हेल्प से मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हैं बिना किसी परेशानी के। एक बात फिर से बता दूं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस सेम वर्कफ्लो का लिंक मिलेगा, जिस पे आपको जाके सिर्फ क्लिक करना है और ये सेम अमेजिंग वर्कफ्लो आप अपने अकाउंट में यूज़ कर पाएंगे बिना किसी परेशानी के और एकदम फ्री में। ओके, इस वर्कफ्लो से रिलेटेड आपको कोई भी परेशानी आती है, वर्कफ्लो में कोई दिक्कत आती है, आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं admin@pabbly.com पर एंड अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं यहाँ दी हुई लिंक पर। ओके, एंड I hope कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा और अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। Thank you so much.